कथा प्रारंभ होत है, सुनो वीर हनुमान। सिया राम लक्ष्मण जानकी, सदा करो कल्याण। सी सियावर राम जय जय राम, मेरे प्रभु राम जय जय राम। मैं पुनि निज गुर सन सुनि कथा, सो सु कर खेत। समुझी नहीं तसी बालपन, तब अति रयो अचेत। सियावर राम जय जय राम, मेरे प्रभु राम जय जय राम। फिर वही कथा मैंने वाराह क्षेत्र में अपने गुरु जी से सुनी, परंतु उस समय मैं लड़कपन के कारण बहुत बेसमझ था, इससे उसको उस प्रकार अच्छी तरह समझा नहीं। श्रोता बक्ता ज्ञान निधि, कथा राम के गूढ़। किमि समझो मैं जीव जड़, कलिमल ग्रस्त विमूढ़। सियावर राम जय जय राम, मेरे प्रभु राम जय जय राम। श्री राम जी की गूढ़ कथा के वक्ता कहने वाले और श्रोता सुनने वाले दोनों ज्ञान के खजाने पूरे ज्ञानी होते हैं। मैं कलयुग के पापों से ग्रास हुआ महामूढ़ जड़ जीव भला उनको कैसे समझ सकता था। तदपि कहीं गुर बारही बारा, समुझी परी कछुमति अनुसारा। भाषा बद कर भी मैं सोई, मोरे मन पर बोध जे होई। तो भी गुरुजी जब बार बार कथा कही तब बुद्धि के अनुसार कुछ समझ में आई, वही अब मेरे द्वारा भाषा में रची जाएगी, जिससे मेरे मन को संतोष हो। जस कछु बुद्धि विवेक बल मेरे, तस कहियो हिय हरि के प्रेरे। निज संदेश मोह भ्रम हरनी, करो कथा भव सरिता तरनी। जैसा कुछ मुझमें बुद्धि और विवेक का बल है, मैं हृदय में हरि की प्रेरणा से उसी के अनुसार कहूँगा। मैं अपने संदेह, अज्ञान और भ्रम को हरने वाली कथा रचता हूँ, जो संसार रूपी नदी के पार करने के लिए नाव है। बुद्ध विश्राम सकल जन रंजनी, राम कथा कलि कलुष विभंजनी। राम कथा कलि पन्नग भरनी, पुनि विवेक पावक कहु अरनी। राम कथा पंडितों को विश्राम देने वाली, सब मनुष्यों को प्रसन्न करने वाली और कलयुग के पापों का नाश करने वाली है। राम कथा कलयुग रूपी सांप के लिए मोरनी है और विवेक रूपी अग्नि के प्रकट करने के लिए आरणी मंथन की जाने वाली लकड़ी है। अर्थात इस कथा से ज्ञान की प्राप्ति होती है।
राम कथा कलिका मद गाई, सुजन संजीवनी मूरी सुहाई। सोई बसुधा तल सुधा तरंगनी, भय भंजनी ब्रह्म भेख भुअंगनी। राम कथा कलयुग में सब मनोरथों को पूर्ण करने वाली कामधेनु गो है और सज्जनों के लिए सुंदर संजीवनी जड़ी है। पृथ्वी पर यही अमृत की नदी है। जन्म मरण रूपी भय का नाश करने वाली और ब्रह्म रूपी मेंढकों को खाने के लिए सर्पणी है। असुर सैन सम नरक निकंदनी, साधु विबुध कुलहित गिरि नंदनी, संत समाज पयोधिधि रमासी, विश्व भार भर अचल क्षमासी। राम कथा असुरों की सेना के समान नरकों का नाश करने वाली और साधु रूपी देवताओं के कुल का हित करने वाली पार्वती दुर्गा है। यह संत समाज रूपी क्षीर समुद्र के लिए लक्ष्मी जी के समान है और संपूर्ण विश्व का भार उठाने में अचल पृथ्वी के समान है। जमगन महु मसी जग जमुनासी, जीवन मुकुत हेतु जनु कासी। राम ही प्रिय पावनी तुलसी सी,
तुलसीदास हित हिय हुलसी सी।
यमदूतों के मुख पर कालिक लगाने के लिए यह जगत में यमुना जी के समान है और जीवों को मुक्ति देने के लिए मानो काशी ही है। यह श्री राम जी को पवित्र तुलसी के समान प्रिय है और तुलसीदास के लिए हुलसी तुलसीदास जी की माता के समान हृदय से हित करने वाली है। शिव प्रिय मेकल शैल सुतासी, सकल सिद्धि सुख संपत्ति राशि। सदगुण सुरगुण अम्ब अदिति सी, रघुबर भक्ति प्रेम परमीति सी। यह राम कथा शिव जी को नर्मदा के समान प्यारी है। यह सब सिद्धियों की तथा सुख संपत्ति की राशि है। सद्गुण रूपी देवताओं के उत्पन्न और पालन पोषण करने के लिए माता अदिति के समान है। श्री रघुनाथ जी की भक्ति और प्रेम की परम सीमा सी है। कथा समाप्त होते है, विदा हुए हनुमान। सिया राम लक्ष्मण जानकी, सदा करो कल्याण सियावर राम। जय जय राम, मेरे प्रभु राम, जय जय राम।